जम्मो श्रोता संगवारी मन ला हमर नमस्कार।
जुग जुग जिए तोरे लाला ए मदन गोपाला हो, ललना तोरे घर बेटे वा बिराजे उछल मंगल होवत हो, ललना तोरे घर बेटे वा बिराजे उछल मंगल होवत हो।
छह माह तक केवल माँ के दूध लइका मन ला पियाए जाथे। लइका मन के मुंह जुठारे के बाद, अन्न प्राशन करे के बाद माँ के दूध के साथे साथ पौष्टिक खाना लइका मन ला दे जाथे, ताकि लइका के बढ़वार बने होवय अउ ओला बने पोषण मिल सके। छह माह ले एक साल तक के लइका के देखभाल अउ ओखर पोषाहार के संबंध में ज्यादा जानकारी प्राप्त करे बर स्टूडियो में आमंत्रित करे हन मेडिकल कॉलेज रायपुर के शिशु रोग विभाग के विभागाध्यक्ष डॉक्टर ओंकार प्रसाद खंडवाल जी ला। डॉक्टर ओंकार प्रसाद जी नमस्कार, ये कार्यक्रम में आप मन के स्वागत है।
नमस्कार।
डॉक्टर खंडवाल जी, छह महीना के बाद लइका मन ला ठोस आहार खवाए बर कहे जाथे, त ये ठोस आहार का होथे?
ठोस आहार वो होथे जो चम्मच ले हमन मन जैसे निकालो ना चम्मच ला, और चम्मच ले तिरछा करो तो तिरछा हो तो गिर ही नहीं।
हाँ, हाँ।
जो पनियल आहार जो होथे ना, है ना, पानी पानी ले दाल, है ना, कई जगह मिलते हैं ना पानी वाली वाली दाल या तो ऐसने दाल के पानी ला हमन मन दे बर नहीं है भाई लइका ला।
हाँ, हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। हाँ। हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, हाँ, हाँ।
दाल के पानी में पोषण थोड़ी रही, पोषण तो दाल में है। तो गाढ़ा दाल, दाल और चावल के बढ़िया खिचड़ी, हलवा बनाओ, है ना, बढ़िया मूंग दाल के हलवा, आटा के हलवा, बेसन के हलवा, तमाम तरह के हलवा बनते। तो हलवा के टाइप के आहार जो है, जो बढ़िया से ज-, जिसमें अच्छा तेल वेल डला है, मक्खन डले है, घी डले है, वो है प्रचुर पोषण के साथ में वो आहार होते वो।
अच्छा डॉक्टर साहब, लइका मन के मालिश कौन ढंग ले करना चाहिए, कौन से तेल से मालिश करना चाहिए?
देखिए, लइका मन के जो मालिश करे पर सबसे पहला चीज है कि भाई कौन करही मालिश, दोसर आदमी के बजाय ओकर माँ ना सबसे बढ़िया झन है जो मालिश करे बर।
हाँ।
मालिश से ओकर माँ के अपन शिशु के परिचय जो है वो बन्ने सुदृढ़ होथे। माँ अपन लइका के अंग अंग ला पहचानथे जब मालिश करथे तो भाई कहाँ कैसे है, दाना वाना तो नहीं हो रहे, भाई कोई चीज अगर ऐसा विकार है, कोई चीज है तो माँ सबसे पहले देखी वो।
जी।
तो मालिश तो एक ऐसा, और कौन मालिश नहीं पसंद करते भाई लइका मन ला तो हमन मन सभी मन भाई दिन भर के काम करे के बाद कोई मालिश कर दो तो बोले बड़ी बढ़िया है।
जी।
हाँ, तो लइका मन ला वो नानकिन लइका पर भी मालिश ला बहुत पसंद करते।
जी।
तो मालिश के लिए जो तेल है वो सामान्य तेल जो है, जो कोई विशेष तेल को ऐसा नहीं है कि हमन मतलब बाजार से विशेष तेल खरीदे बर पड़ी।
हाँ। जी।
हमन मन जो नारियल तेल जो होते ना, है ना, नारियल तेल बड़ा विशेष तेल होते कि हमन मन बोलथन ओला मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड बोलथन कि जो शरीर से थोड़ा थोड़ा एब्जॉर्ब भी हो जाते।
हाँ, हाँ।
तो नारियल के तेल हो या सरसों के तेल हो, तेल शुद्ध होना चाहिए और तेल के उपयोग अपन मन के हाथ में लगाए के लिए घर्षण कम होए, एकरे सेती हमन मन तेल का उपयोग करत हन, है ना।
जी। हाँ, हाँ।
लइका का नहवाए बर नहीं तेल का उपयोग करत हन, तो ये बहुत आवश्यक है। और हल्के हाथ से मालिश करना चाहिए। जो मालिश के बात है, मालिश में आमतौर पे हमन मन देखथन कि कभी कभी कोई कान में फूंक मारथे, कभी कभी कोई आगी ले सेकथे। तो ये आगी ले सेकना, कान में फूंक मारना, कान में तेल डालना, ये सब गलत प्रथा हवय। मालिश के सबसे बड़ा उपयोग ये है कि लइका के मांसपेशी में हम थोड़ा बहुत जो रक्त के संचार होते वो थोड़ा सा खून के प्रवाह है बोला थोड़ा बढ़ा देन और लइका ला मजा आथे। लइका ला साथ में रख के थोड़ा सा मालिश करने के टाइम पे आमतौर पे माँ जो होते कि भाई लइका ला कोई गाना सुनाथे, कोई बात करथे, तो माँ और लइका के बीच में संवाद बनेल बनथे, है ना, परिचय बढ़ियल बनथे, संबंध बढ़ियल बनथे। और एकरे सेती मालिश माँ ला करना चाहिए, ना कोई बाहर से कोई। हाँ, नानी दादी हो ही तो ठीक हो ही, कोई भी घर के लोग हो तो परिचय जो है लइका से परिचय बनाए में मालिश जो है बहुत उपयोगी है, लेकिन घातक वाले जो प्रथा है वो सब प्रथा नहीं करना चाहिए।
डॉक्टर खंडवाल जी, लइका मन ला नहलाए के जो बाजार में साबुन मिलथे और पाउडर, शैम्पू और जो क्रीम वगैरह है, एला उपयोग करे में का सावधानी बरतना चाहिए?
देखिए, ऐसे है कि जो विशेषतर लइका मन के हेतु जो सामग्री हम कंपनी वाले मन बनाते जो वो थोड़ा सा लइका के हिसाब से थोड़ा नाजुक रहिथे, चाहे वो मॉइस्चराइजर हवय चाहे साबुन हवय, और वो सब ला उपयोग करे में नुकसान नहीं है, लेकिन ऐसा भी जरूरी नहीं है कि ओकर उपयोग के बगैर काम नहीं बने।
हाँ।
अगर आपके पास में सामर्थ्य है तो आप विशेष रूप से जो लइका मन के वाले जो साबुन है, तेल है, शैम्पू है, वो उपयोग करे में नुकसान नहीं है।
जी।
लेकिन ऐसा नहीं है कि अगर वो वाला ला आप मन उपयोग नहीं करहो तो दूसर साबुन ला उपयोग करहो तो बहुत ज्यादा नुकसान हो जाही, ऐसा नहीं है।
जी।
आमतौर पे जो हमन मन ला जो अपन उपयोग करथन वही साबुन, तेल, शैम्पू लइका मन ला भी चल जाथे, बहुत ज्यादा परेशानी नहीं होवय।
जी जी जी। डॉक्टर साहब, बाजार में जो पूरक पोषण आहार सामग्री मिलथे लइका मन बर, का लइका मन ला वो सामग्री डब्बा बंद खाद्य पदार्थ देना चाहिए?
वही सामग्री आहार लइका मन ला सबसे बढ़िया है जो घर में उपलब्ध है। हाँ, ये चीज अवश्य है कि माता पिता ला, खासतौर से माँ ला, वो सामग्री तैयार करे में थोड़ा प्रयास लगते भाई, है ना, घर के खाना बन-, बनाए बर सब लइका मन के।
हाँ।
अब जब छह माह के लइका होही तो लइका मन ला अलग से खाना बनाए भी दा-, दाल दलिया जो है अलग से खिचड़ी, है ना, घर मन के खाना जो है अलग सामग्री हुई और लइका मन के खाना अलग सामग्री हुई शुरुआत में।
हाँ। जी।
लेकिन जब दस महीना होते तो घर के सामग्री जो भी घर मन हमन मन खाथन वही सेम टू सेम खाना आप मन लइका मन ला खवाए बर सकत हन। तो बाहर के जो डब्बा बंद सामग्री है, सबसे बड़ी समस्या वो डब्बा बंद सामग्री है कि वो डब्बा बंद सामग्री ले लइका मन ला छुटवाए बर बड़ा कठिन होथे। एक बार आप चालू कर दो तो ओकर बाद में लइका मन ला वो सामग्री की आदत हो जाथे और महंगा होथे।
जी।
जबकि पोषण जो घर के सामान में जो अगर हमन मन बढ़िया से ध्यान दे के सफाई ले बनाथन तो पोषण बराबर मिल जाथे भाई।
जी।
घर के सामग्री जो है अगर हमन मन ध्यान से बनाओ, सभी चीजों का ध्यान रखे कि भाई दाल ज्यादा रहे, राजमा रहे या और भी कोई तेल की मात्रा बराबर रहे, घी बराबर रहे, मक्खन बराबर रहे, बने ले बनाओ तो वो सामग्री ही उतना ही पोषण दे ही घर वाले सामग्री ही और डब्बा वाले ही।
जी।
लेकिन डब्बा वाले आपका महंगा होते और घर के में आर्थिक एक और भार ज्यादा पड़ते, तो इसलिए घर के सामग्री या घर की चीज सबसे बढ़िया और डब्बा बंद जो है वो जितना आप डब्बा बंद आहार ले दूर रहो उतना ही बढ़िया है।
डॉक्टर साहब, कई झन माता पिता मन ह अपन लइका मन ला गला में धागा में धातु के सामान, सोना चांदी, हाथ में भी चूड़ा, कमर में भी रस्सी पहनाथे, आंख में काजल लगाथे, तो ऐसन करना चाहिए का माता पिता मन ला? एकर से कोनो नुकसान तो नहीं है?
हमन मन के जो आमतौर जो प्रथा है, जो संस्कृति है, है ना, तो सबसे पहले जो अच्छा वाले में बताथन कि अच्छा हमर के प्रथा कौन से है जो अच्छा फायदा देथे। तो कमर के जो और कलाई में जो पहनाथन, है ना, कलाई में हमन मन कड़ा पहनाथन और कमर में कमरबंद पहनाथन।
जी। जी।
कमरबंद वाले जो है वो एक बहुत ही अच्छा जांचे के उपकरण होथे कि लइका के बाढ़ बराबर हो रहे हैं कि नहीं। अगर लइका दुबलाथे तो कमरबंद नीचे झूल जाही और ओकर कमर से नीचे आ जाही, कूल्हा से नीचे चल जाही वो, है ना।
हाँ। जी। जी जी हाँ।
तो ये हमर मन के सबसे पहला एकदम लक्षण है कि बिल्कुल कि लइका ला हमन मन पोषण आहार नहीं देथन।
जी।
अगर हमर हर दो दो तीन तीन महीना में कमर बंद आप बदले के जरूरत आज होते होते ना, तो एकर सही है कि हमर लइका के बाढ़ बराबर होथे, है ना, विकास बराबर है।
जी। जी।
ऐसने कलाई के हमार मन कड़ा कहथन, अब लइका बढ़ी कलाई मोटा होही तो कड़ा छोटा होही, और कड़ा छोटा होही तो मतलब बने बढ़ते। तीन महीना हो गए लइका कड़ा नहीं बदला है भाई, कड़ा नहीं बदला है तो ये पहला संकेत है कि भाई लइका के बाढ़ नहीं होते। महीनों के महीना हो गए लइका के कमर बंद नहीं बदला है, ठीक है, तो इसका मतलब लइका के बाढ़ नहीं होते। तो ये दो ऐसने चीज है जो हमार प्रथा संस्कृति में हमन मन, हमर पूर्वज मन, हमन बुजुर्ग मन ये रखे हैं, वो अच्छा है और ये चालू रहना चाहिए।
जी। जी।
दूसर बात हुई कि गला के जो है ना, गला में और धातु के टुकड़ा है, छोटे लइका नानकिन लइका मन के गला में ना ये हमेशा थोड़ा परेशानी के वजह बन सकत है।
जी।
कैसे कि लइका के मुंह में जब जाही ना कोई सा भी धातु का टुकड़ा, तो छोटा लइका अगर नानकिन लइका है भाई छह महीना आठ महीने का है तो वो टुकड़ा ला निगले बर सकत है और ये नुकसान की चीज है।
हाँ। जी। जी हाँ।
तो गला में तो कोई भी चीज नहीं डालना चाहिए, कमर में डाले बढ़िया है।
जी।
और आंख के काजल के बात बताता हूँ।
जी।
आँखी में काजल जो है हमन मन हमर प्रथा में हमर संस्कृति में दो कारण से होते कि आँख ही सुंदर दिखे और दूसर की भाई हमर जो लइका है वाला नजर नहीं लगे। अब आँखी के सुंदर के जो मैं बात कहता हूँ कि काजल लगाए में आँखी तो सुंदर नहीं दिखी, लेकिन आंसू के जो प्रवाह है वो तो घलो रुक जाही, तो ये तो नुकसान के वजह है। और जहां तक नजर वाली बात है तो काजल का टीका तो है वो माथे के किनारे लगा दे, दादी के भी बात रह जाही। आँखी में काजल ना लगाओ, कनपट्टी में, गाल में, अब चेंदरा वेंद्रा भले ही बना दो, ठीक है, कोई चिंता नहीं है, बट आँखी में काजल नहीं लगाओ।
हाँ। जी। डॉक्टर खंडवाल जी, लइका मन ला जब छः महीना के हो जाथे तेकर बाद विटामिन ए अउ आयरन के सिरप पिलाए जाथे, एकर बारे में एक कन बताओ।
सरकार की ये कार्यक्रम जो है वो बहुत ही विशेष कार्यक्रम है।
जी।
अभी हाल ही में जो हमन मन के जो सबके जो गणना हुए है, मतलब कैसे स्वास्थ्य है, लइका मन के स्वास्थ्य कैसे है, तो भारत सरकार ने गणना की, उनमें ये देखे पर हमन मन पाए हन कि जो आयरन की कमी से जो एनीमिया होते वो छत्तीसगढ़ प्रदेश में अस्सी अस्सी प्रतिशत तक है 5 साल से कम में, और ये बहुत ही चिंताजनक विषय है। एकरे सेती जो विटामिन ए जो सरकार के योजना है कि भाई हर 9 महीना होते ही जब आप टीकाकरण ले जाओ तो विटामिन ए की खुराक आवश्यक रूप से खसरा टीका के साथ में, और बाद में भी जब 1 साल के ऊपर के बाद में जब दोबारा फिर आप 15 महीने 18 महीने के बीच में जाओ तो वो दोबारा ले एक विटामिन ए के खुराक है ना, तो छह छह महीने ले विटामिन ए की खुराक हमन मन खवाथन, ये आवश्यक खुराक है। और सभी संगवारी मन ला मैं कहता हूँ कि भाई ये विटामिन ए के खुराक और आयरन के खुराक जब सरकार जो कार्यक्रम चलाते तो आप मन ला अवश्य एकर फायदा उठाओ। ये सब ले फायदा से लइका के जो खून की कमी होथे वो खून की कमी में सुधार आही, विटामिन ए जो है ओकर देखे के क्षमता में सुधार लाही। भाई रतौंधी हो जाते विटामिन ए के कमी ले, राती में 6 बजे के बाद में शाम जैसे संझियार बर लइका नानकिन लइका बर देखे बर नहीं सके है ना।
जी।
तो ये सब समस्या के जो उपचार है वो विटामिन ए है और जो आयरन का गोली देथन या सिरप देथन है ना, तो वो आवश्यक रूप से मर जहां भी शासनिक कार्यक्रम चलाए, जहां भी आपकर दवाई जब दे तो लइका मन ला आवश्यक रूप से खवाओ।
जी। डॉक्टर खंडवाल जी, छः माह ले एक साल तक के लइका के देखभाल के संबंध में अउ का संदेश देना चाहो?
6 माह के जो लइका मन के माता पिता हवय वो सब मन ला मैं एक ही छोटा संदेश हवय कि जो पोषण आहार हमन मन ला लइका मन ला देथन वो पोषण आहार जो है वो थोड़ा बने ठोस आहार होवय और घी तेल मक्खन ले परहेज झन करो। नानकिन लइका मन ला ये सब आवश्यक है। और जब भी प्रयास आप मन करत हो कि प्रयास में अगर लइका मन ला एक आध दो बार निगलने के बजाय उगल देथे तो आप मन ला हिम्मत हारे बर नहीं है। लइका मन ला खवाए बर के जो हमन मन के जिम्मेदारी है वो हमन के कर्तव्य है कि हमन मन लइका मन ला बढ़िया पोषण देके एक बढ़िया नागरिक बनाए बर है। और ये जो छह माह से दस माह के बीच हमन जो विशेष आहार, जो पोषण आहार हमन मन खवाथन, ये लइका मन के खाए की आदत घलो विकसित करथे। तो एक स्थिति है कि ये अगर ट्रेन आप मन अगर छूट जाही आप मन ले तो बाद में फिर ये ट्रेन आसानी से नहीं पकड़ में आते। तो छह से दस माह के बीच में जो आप मन के पास में मौका है कि ये नानकिन लइका बर खवाए बर, तो ये मौका ला हाथ ले जाने नहीं देना है और बढ़िया आहार खवाना है और ठोस आहार खवाना है। पतला पनियल दाल, पतला पनियल चावल के पानी नहीं खवा के अच्छा पोषण ठोस आहार, जेमा हलवा हो, जेमे दलिया हो, जेमे खिचड़ी हो, आलू मसल के हो, सभी प्रकार के खाना और कोई परहेज नहीं, सब वो चीज खवा सकत हन।
अन धन भरे तोरे कोठिए कुल कथ गावे हो ललना ध्रुव प्रहलाद जस होही अमर करही नावे लहो। ललना ध्रुव प्रहलाद जस होही अमर करही नावे लहो।
डॉक्टर ओंकार प्रसाद खंडवाल जी हमर श्रोता मन ला छह महीना ले एक साल तक के लइका मन के देखभाल ओखर पोषाहार के संबंध में अतेक सुघर जानकारी दे हव, तेकर बर आप ला बहुत बहुत धन्यवाद।